Madhya Pradesh कांग्रेस अध्यक्ष जीतू पटवारी के नेतृत्व में आज इंदौर में कांग्रेस ने विशाल किसान न्याय यात्रा निकाली। इस यात्रा में सैकड़ों की संख्या में कांग्रेस कार्यकर्ता ट्रैक्टर पर सवार हुए। इस रैली को इंदौर प्रशासन ने अनुमति नहीं दी, इसलिए रीजन पार्क पर ट्रैक्टरों को शहर में प्रवेश रोकने के लिए पुलिस ने बैरिकेड लगा दिए और ट्रकों को रास्ते पर खड़ा कर दिया था। मौके पर भारी संख्या में पुलिस बल भी तैनात किया गया था। शहर के अलग अलग हिस्सों में कांग्रेस कार्यकर्ता एकत्र हुए। सबसे ज्यादा भीड़ रीजन पार्क पर थी। उपज के समर्थन मूल्य बढ़ाने व किसानों की अन्य मांग को लेकर प्रदर्शन किया गया। प्रशासन ने रैली की अनुमति नहीं दी, लेकिन कांग्रेस नेता रैली निकालने के लिए अड़े हुए थे। जिला कांग्रेस अध्यक्ष सदाशिव यादव ने कहा कि सरकार अनुमति नहीं देकर विरोध रोकना चाहती है, लेकिन हम आंदोलन के लिए अड़िग हैं। पुलिस द्वारा रोके जाने के बावजूद कार्यकर्ता कलेक्टर कार्यालय की तरफ बढ़े। चोइथराम मंडी के पास पुलिस ने ट्रैक्टरों को रोकना शुरू कर दिया। उन्होंने बैरिकेड लगा रखे थे। तेजाजी नगर के पास बुलडोजर भी खड़े किए गए। इससे नाराज कार्यकर्ता सड़क पर बैठकर सरकार के खिलाफ नारेबाजी करने लगे। दोपहिया पर तीन सवारी बैठकर आए कार्यकर्ताओं के चालान भी पुलिस ने काटे। लंबी जद्दोजहद के बाद अफसरों ने एक ट्रैक्टर को रीजन पार्क से जाने की अनुमति दी। उस पर सवार होकर जीतू पटवारी व digvijaya singh कलेक्ट्रेट गए। यहां आयोजित सभा को संबोधित करते हुए जीतू पटवारी ने कहा कि चुनाव के समय भाजपा ने किसानों से बड़े बड़े वादे किए थे, लेकिन चुनाव जीतने के बाद सरकार बनते ही उसे भूल गई। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी किसान की बात करते हैं तो उन्हें आतंकवादी कहा जाता है। रोजगार की बात करने पर उन्हें जान से मारने की धमकी दी जाती है।
नफरत और द्वेष भाजपा सरकार के सिर चढ़कर बोल रहा है। पटवारी ने कहा कि हमें प्रशासन ने रोकने में कोई कसर नहीं छोड़ी, जबकि हमने अनुमति ली थी। मोहन भैया, ये वही किसान हैं जिन्होंने वोट देकर आपको मुख्यमंत्री बनाया है। आपसे अनुरोध है, इनकी बात जरूर सुनें। जबरन ट्रैक्टर रोकेंगे, दमन करेंगे तो यह अलोकतांत्रिक कदम होगा।
उन्होंने कहा था सत्ताईस सौ रुपए के गेहूं के दाम देंगे, उन्होंने इकतीस सौ के धान के बात की भी की थी। अब किसान के बेटे छह हजार रुपया soyabean के मांग कर रहे हैं, कोई गलती तो नहीं कर रहे हैं? अरे गलती तो नहीं कर रहे हैं। अगला आयोजन हमारा है मंडियां बंद करवाना। कांग्रेस पार्टी नया कार्यक्रम देगी जिसमें मंडियों को आंदोलित करेंगे और एक दिन का मंडी का बंद का प्रावधान होगा। और उसके बाद लाखों किसान के बेटे जिस दिन विधानसभा लगेगी उस दिन विधानसभा का अंदर घुस के अपनी मांग पूरी करेंगे। आप सब तैयार हो इसके लिए? साथियों, राहुल गांधी को ये आतंकवादी कहते हैं। क्यों कहते हैं? कि वो किसान के बेटों की बात करते हैं। साथियों, राहुल गांधी को ये मारने की धमकी देते हैं इसलिए कि वो गरीब की बात करते हैं, युवा की बात करते हैं, वो बात करते हैं आरक्षण की, वो संविधान बचाने की बात करते हैं, वो बात करते हैं कर्मचारियों की, वो बात करते हैं राहुल गांधी आम जन की। तो नरेंद्र मोदी जी को बुरा लगता है। उनके मंत्रिमंडल का एक व्यक्ति उनको हत्या का हत्या करने की धमकी देता और नरेंद्र मोदी चुप रहते हैं। इसका मतलब भारतीय जनता पार्टी उनसे इतनी नफरत करती है। मैं अनुरोध करता हूं, नरेंद्र मोदी और बीजेपी की जो राहुल जी के खिलाफ इतनी बातें होती है, हाथ ऊंचा करके इनकी निंदा करो, सब हाथ ऊंचे करके बीजेपी की निंदा करो कि नफरत और घृणा इनकी इतनी सर चढ़ के बोल रही है कि ये राहुल गांधी जी की हत्या करने की बात करते हैं। मैं आदरणीय सदाशिव यादव, विपिन, आदरणीय हमारे यहाँ उपस्थित जिला कांग्रेस रीना बोरासी, आप भी सारे पिंटू इंटू सब जाके वहां ज्ञापन दे दे, अपनी बात कह दे। आदरणीय सदाशिव यादव, विपिन सब चले, पिंटू आप भी चले। आदरणीय सभी यहाँ उपस्थित, कहाँ अधिकारी है कि नहीं है भैया? अरे ए डी एम आएगा? अरे ए डी एम आए?
अरे अरे अरे
अच्छा मैं भी
वहीं पूर्व मुख्यमंत्री digvijaya singh ने kisan nyay yatra को संबोधित करते हुए कहा कि soyabean का समर्थन मूल्य नहीं बढ़ा, लेकिन लागत बढ़ती जा रही है। soyabean के भाव छह हजार प्रति क्विंटल होना चाहिए। हम सरकार के खिलाफ हमेशा लड़ेंगे और किसानों के साथ हमेशा खड़े होंगे। उन्होंने कहा कि मोदी जी की सरकार किसान विरोधी है।
सरकार मिल मालिकों और उद्योगपतियों की है, उसका किसानों और गरीबों से कोई लेना देना नहीं है। नेताओं के भाषण के बाद एस डी एम को ज्ञापन दिया गया। प्रदर्शन में शहर कांग्रेस अध्यक्ष सुरजीत सिंह चड्ढा, विपिन वानखेड़े, अमन बजाज, राजेश चौकसे, देवेंद्र यादव सहित अन्य नेता शामिल हुए। बता दें कि Madhya Pradesh के तत्कालीन मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने अप्रैल दो हज़ार तेईस में रीवा के पंचायती राज सम्मेलन में अपनी घोषणा में कहा था, किसानों की आमदनी दोगुना कर दी गई है। जबकि मार्च दो हज़ार बाईस में केंद्रीय संसदीय समिति ने यह रिपोर्ट लोकसभा में दी कि Madhya Pradesh एक ऐसा प्रांत है जिसमें किसानों की आमदनी दो हज़ार पंद्रह से सोलह की तुलना में नौ हज़ार सात सौ चालीस रुपये से घटकर आठ हज़ार तीन सौ उनतालीस रुपये प्रतिमाह प्रति परिवार रह गई है। कांग्रेस का आरोप है कि भाजपा ने अपने संकल्प पत्र में भी गेहूं का समर्थन मूल्य दो हज़ार सात सौ रुपये प्रति क्विंटल और धान का समर्थन मूल्य तीन हज़ार एक सौ रुपये प्रति क्विंटल करने का वादा किया, लेकिन चुनाव जीतने के बाद सरकार यह वादा भूल गई। इस सीजन में Madhya Pradesh में soyabean का भाव तीन हज़ार छह सौ रुपये प्रति क्विंटल तक गिर चुका है। इससे ज्यादा चार हज़ार पाँच सौ क्विंटल का भाव तो प्रदेश के किसानों को दस साल पहले मिलता था। आज भाजपा सरकार ने उसका समर्थन मूल्य चार हज़ार आठ सौ बानवे रुपये प्रति क्विंटल यानी दस साल पहले वाला भाव समर्थन मूल्य के तौर पर निर्धारित किया है, जो कि पहले ही अपर्याप्त है।
जब पूरे प्रदेश में जगह जगह ट्रैक्टर रोके गए, किसानों को रोका गया। आप देखो कि इंदौर में कोई ऐसा रास्ता नहीं बचा था जहां पर डंपर, बैरिकेड, पोकलैंड और सब नहीं लगे हो। मैं मानता हूं कि ये सरकार के अंदर चोर है, इसलिए डरी हुई है। अरे मोहन भैया, आपने कहा था शिवराज जी जब मुख्यमंत्री थे कि हम इकतीस सौ के धान के दाम देंगे, सत्ताईस सौ के गेहूं के देंगे। अब मुंह क्यों चुरा रहे हो आप किसान के बेटों? किसान के बेटे अगर छह हजार soyabean का मांग करते हैं तो आप ही ने तो, तो कहा था कि हम डबल इनकम करेंगे। इंदौर में भूमि अधिग्रहण का कानून आपने कोलैप्स कर दिया। रोज स्कूल लग रही और करप्शन कर रहे, भू माफिया हो गई बीजेपी की पूरी सरकार, बीजेपी की आईडी है, भू माफिया हो गई, भू माफिया हो गए, बीजेपी की नगर निगम और इसके नेता सब लूटने में लगे हैं। इस पर मौन क्यों है मोहन जी? अरे आपने कहा था, आपने कहा था, आपने कहा था कि हम डबल इनकम करेंगे किसानों की। ये किसानों के बच्चों को आप कलेक्टर कलेक्टर ऑफिस तक नहीं आने देते हो, ये है डबल इनकम। मैं मानता हूं सरकार डरी हुई है, अलोकतांत्रिक है। आज पूरे Madhya Pradesh में जिस तरीके से किसानों ने हल्ला बोला है, इस सरकार को एहसास हो गया होगा कि अगर आप किसानों के तीन हजार रुपया कुंटल के भाव नहीं दोगे, छह हजार रुपया soyabean के नहीं दोगे, आप सत्ताईस सौ गेहूं के नहीं दोगे, तो अगली बार किसान के बेटे मंडियां बंद कराएंगे। फिर उसके बाद लाखों की तादाद में विधानसभा के अंदर घुसेंगे। मोहन भैया जागो, आपके खिलाफ षड्यंत्र हो रहा है और आप ही की पार्टी के नेता कर रहे हैं। मैं अनुरोध करना चाहता हूं कि जितनी जल्दी हो किसान के बेटों की सुध लो। आपको सद्बुद्धि आए भगवान ईश्वर, आप किसान के बेटों की सुनो। आप पांच साल मुख्यमंत्री रहो, हम आपको नहीं रोकेंगे, ना आपको अड़ेंगे देंगे, केवल विपक्ष की भूमिका निभाए। पर आपकी सरकार के अंदर बैठे विभीषणों से बचो और किसानों के हितों में निर्णय लो। मोहन भैया धन्यवाद।